Hello students, यो वीडियो कु प्रोब्लम स्क्रीन मा देखिरागोशू दा क्वेशन मा देखोशू एन आइसोटोपस अप्टासियम विच इस दिकेंग इंट आर्गन और हाफ लाइफ अफ 1.37 इंट तो दिवाब नाइन येर्स प्रेजन टायममा दा रेशियो अफ पोटासियम आटम्स एनदा आर्गन आटम्स इस 1 इस्टो 7 चाहबाने क्वेशन मा सो देखोशू वाट इस दा एज अफ दीज रग्स जुन नुक्लियर रियाक्शन मून रग्मा बहिराखोशू इसलामाली सो गारेखोशू पोटासियम एटम्स जुन आर्गनमा डिके बहिराखोशू सपसगर जती खेर यू रियाक्शन इस्टाड वायो 2 टाइम्स इनिशियल टाइम्स टी इकल जीरो टाइम्स नम्मर पोटासियम आटम वाज अनद इट मींज निउक्लियर रियाक्शन इस्टाड वदाखेरी पोटासियम आटम्स अनद्स हो बाने आर्गन आटम्स डेफिनेटल जीरो थियो स्टाइटिं टाइम्स अब अब टाइम्स टु टाइम्स पोटासियम आर्गनमा चेंज हो दे गए बाने आप्टर टाइम्स अप्टर टाइम्स इट मींज अउलेको प्रेजेन टाइम्स अपोटासियम आटम्स अब आपने बनना सक्षों कि present time मा आरगन को atoms कती छओ therefore present निकालनो बरो बने initially potassium atom को नम्म थियो n0 present मा n atom left सा बने जती atom decrease भायो तो तो potassium बड़ा आरगन मा खन्मड बाको छओ it means number of argon atoms present बननो बरो बने n0 minus n लिखना सक्षों initial number of potassium minus present number of potassium जती decrease भायो तो आरगन मा खन्मड बाको छओ इसको बालू n0 minus n लिखना सक्षों now question मा देखो सा हमलाई number of potassium atom to the number of argon atom in present time that is number of potassium atom in present time by number of argon atom in present time को ratio सारे 1 is to 7 1 by 7 छओ बने question मा सोद्यो यो t को वालू कती हुँँच interval of time अनेर age of these rocks अनेर सोदेगो छओ now from the laws of radioactivity that number of atoms left n निकाले फर्मुला छओ n0 exponential of minus lambda into t अब पोटासियुम को प्रेजिन नॉमर अफ अटम्स लेफ निकालनो पर बने first मा लेम्दा जा लेम्दा ले dk को स्टांड रेप्रिजन गासा बने we have the dk को स्टांड can be calculated by the formula of लेम्दा इकल टो 0.693 बाई t-half according to the question t-half को वालू देगोश 1.37 10 to the power 9 years which is equal to 5.06 10 to the power minus 10 unit उन्च पर years किना बने t-half लाई जून टाइम को unit मा राख्षों लेम्दा को unit उन्च तेसके रेचिप्रो कल्मा मैले इसको लागी time year मा छोडेके शुबाने लेम्दा को unit उन्च पर year मा now equation number 2n लेम्दा को वालू ला equation number 1 मा substitute गारे रा t को वालू calculate गारना सक्सों then from equation number 1 n by n naught minus n को वालू 1 by 7 जा बने sly inverse गार देऊ n naught minus n by n equal to 7 by 1 उन्च रेश यो n ले डिवाइड गारे वाने n naught by n minus 1 इक्वाल टू राइट इन साइड मा 7 रायो और n naught by n इक्वाल टू यो 1 राइट इन साइड मा जाता खेरी 7 प्लोस 1 8 होने रेश और equation number 2 बड़ा n naught by n को वालू लिखने बने n naught by n को वालू लिखने सक्षों 1 by exponential of minus लेट इन्ट इन्ट इक्वाल टू मा यो n राइट इन साइड मा आएड exponential left side मा गाए बने n naught by n इक्वाल टू 1 by exponential of minus लेबदा इन्ट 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 इन् और S पर आ T को वाल्यू निकालनों पर वाने log 8 divided by lambda which is equal to log 8 को वाल्यू उँछ 2.079 by lambda को वाल्यू क्यालकुरेट गर निकाले कुछ 5.06 इंटु 10 तो दी पावर माइनस 10 पर यार यह सब वाल्यू लाई सौल बार आ T को वाल्यू निकालनों जसको वाल्यू आउसर 4.11 इंटु 10 तो दी पावर 9 यार्स